हाय गाइस आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस आज सुबह सुबह बेटे का स्कूल भी स्टार्ट हो गया है आज से और बेटा स्कूल चला गया है और मैं बेटे को रेडी करके स्कूल भी भेज दिया। और फ़िलहाल ये जो बेडशीट चेंज कर रही हूँ मैं सुबह सुबह ना, जब बेटा घर पे रहते ना तब तो नींद से हम लोग उठते ही देरी, क्योंकि हमें तो पता ही रहता है स्कूल नहीं है और स्कूल जब नहीं रहता तो हर काम लेट हो जाता है। तो दो तीन दिन से सोच रहे कि बेडशीट चेंज कर दे, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता कि चेंज करने का जो टाइम है ना वो टाइम ही नहीं मिल मिल रहा था। तो आज जो बेटा स्कूल चला गया है ना और सुबह सुबह हम लोग मतलब सभी ने नींद से सुबह सुबह उठ गई हम सबने, तो ना जल्दी भी हो गया। तो मैंने सोचा कि चलो बेडशीट चेंज कर देते हैं और बेडशीट थोड़ा सा गंदा भी हो गया था। और इस ये जो बेड है ना यहाँ पे कोई नहीं, फ़िलहाल हम कोई नहीं लेटते क्योंकि ये बेड ऐसे ही रहता है। बेटा यहाँ पे पढ़ाई करता है और फिर यहाँ पे कपड़ा वपड़ा रहता है, तो क्योंकि रात को हम लोग दूसरे वो जो मम्मी का रूम है ना वहाँ पे ही सोते हैं और दिन में ना यहाँ पे बेटा पढ़ाई भी कर लेता है और शाम को भी कभी-कभी यहाँ पे पढ़ाई कर लेता है। तो बेड ऐसा ही पड़ा रहता है। और विंटर के सीज़न में पता तो है गाइस, कपड़ा, स्वेटर, कंबल और इतना सारा कपड़ा होता है ना कि क्या करूँ कि कहाँ रखूँ, तो बेड पे ही रहता है क्योंकि बेड पे कोई लेटता नहीं है, बेड पे कोई बेड नहीं यूज़ कर रहा है, तो बेड पे ही सब कुछ रह जाता है। और मैंने सोचा कि चलो वो जो बाल्टी वाला बैग है ना उसमें घुसा के रखते सब, पहले बेडशीट चेंज कर दे। तो गाइस इसीलिए ना कि हस्बैंड के डेथ के बाद ये इस रूम में मतलब रहने का दिल भी नहीं करता। और फिर क्या बताऊँ। तो गाइस और आज पता है एक हादसा हुआ है, आप लोगों से मैं शेयर कर रही हूँ क्योंकि मम्मी जो है ना, हाँ जब क्रिसमस से छुट्टी है और आज ना पहली बार जब बेटा स्कूल जा रहा है तो थोड़ा सा लेट हो गया। तो बेटा बोल रहा है कि देखिए ये बाल्टी बैग खाली मैंने कर दिया है और इसमें सब कपड़ा घुसा के रखेंगे तभी ना अच्छा लगेगा। और देखिए वो जो बेड के साइड पे जो रॉड वगैरह है ना वो धूल बढ़ जाता है। कभी-कभी जैसे हर दिन तो साफ़ नहीं कर सकते, लेकिन जब बेडशीट वगैरह चेंज करते तब ना ये ना साइड में जो ये बेड का जो वो होता है ना, ये जो रॉड वगैरह, क्योंकि लोहे का बेड है ना तो इस इसमें धूल पड़ जाता है, तो इसको भी थोड़ा सा कपड़ा भिगो के इसको पोछा लगा लेंगे।
तो गाइस हाँ अब ना बेटा स्कूल जा रहे थे तो पाँच मिनट बाकी था और स्कूल ना हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है, नज़दीकी है, पैदल ही आते जाते हैं मम्मी के साथ। तो फ़िलहाल ना बेटे को लेट हो गया, पाँच मिनट है, पाँच मिनट में तो नहीं पहुँच पाएगा और जो पेयर लाइन जो है ना वो तो नहीं अटेंड कर पाएगा तो बेटे को बहुत तकलीफ़ होता है पेयर लाइन अगर जब अटेंड नहीं कर पाते। तो ना बेटे ने बोला कि मुझे गाड़ी से जाना है तो मैंने बोला चलो गाड़ी से ही जाओ। तो ना कल ना मैंने मम्मी को पाँच सौ रुपया दिया था फ़ोन पे रिचार्ज करने के लिए और उसमें ना मम्मी के पास दो सौ रुपया था और पता नहीं क्या लिया था, दो सौ रुपया मम्मी के पास था। तो मम्मी ने आके लौटाया नहीं और मम्मी के पास दो सौ रुपया है। और बेटी को लेके जब स्कूल जा रहा था तो किराया मम्मी ने बोला कि ये लो, ऑटो वाले को बोला कि भैया ये लो बीस रुपया बोल के ऑटो वाले को दे के फिर स्कूल की तरफ़ जाने लगी। तो दूसरी तरफ़ ऑटो वाला जो है ना वहाँ पे रुका हुआ था तो उसने नोट को देखा कि देखिए कि यहाँ पे तो बीस रुपया नहीं है, दो सौ रुपया है। तो वहाँ से ऑटो वाला चिल्ला रहा है कि दीदी हम बंगाली लोग तो मतलब दीदी ही बोलते हैं। तो तो बोलते हैं कि ये ऑटो वाला बोल रहा है कि दीदी मेरी मम्मी को बोल रहा है कि दीदी आपने कितना पैसा दिया? तो मम्मी ने बोला बीस रुपया। तो वो ऑटो वाला बोल रहा है नहीं दीदी आपने दो सौ रुपया दिया। तब मेरी मम्मी को याद आया कि हाँ वो तो कल रिचार्ज किया था। तो मम्मी ने बोला कि मुझे पहचानने में पहचानने में भी नहीं आया कि क्योंकि दो सौ रुपया थोड़ा सा ऑरेंज कलर का होता है ना और बीस रुपया थोड़ा सा पिंक पिंक मतलब दोनों का कलर कुछ थोड़ा सा डिफरेंट है बट देखने में तो मतलब एक ही जैसा कुछ टाइप का है। तो उसने भी सोचा कि ये यही है कि ये बीस रुपया है। तो यही बोल रही हूँ कि दुनिया में ना जैसे हो रहा है कलयुग, और कलयुग में ना हर इंसान ख़राब नहीं होता। तो देखिएगा इस दुनिया जितना भी इतना भी जो जैसा भी हो, इंसान जितना भी कोई कोई इंसान बहुत बुरा होता है, बहुत गंदा होता है, फिर भी अगर दूसरा इंसान होता तो कोई ये ऑटो वाला ना होके तो वो ना ये बीस रुपया, चलो इसने तो बीस रुपया बोला है कि दो सौ रुपया ले लेता। तो हर इंसान ऐसा नहीं होता, तो इंसान बहुत टाइप का होता है। तो इस ज़माने में भी अब भले इंसान है इसीलिए दुनिया है, अब जब भले इंसान नहीं रहेगा तब दुनिया भी नहीं रहेगी। तो गाइस यही बात है कि हर इंसान को बुरा नज़र से देखना नहीं चाहिए, इसमें कुछ अच्छा भी होता है कुछ बुरा भी होता है, और बुरा लोग हमेशा बुरा ही करते हैं और अच्छा लोग हमेशा अच्छा ही करते हैं। तो ये होता है ना नेकी, इसने ना नेकी कमा लिया है, और हर इंसान तो नेकी नहीं कमाना चाहता, हर इंसान ना दुनिया थोड़ा तो वो हो गई है ना, तो हर इंसान के दिल में ज़्यादा से ज़्यादा इंसान के दिल में खौफ नहीं है, यही बात है।
और देखिए कि पूरा बेड मैंने पोछा लगा लिया है, बेड का भी पोछा लगा लिया, क्योंकि धूल मिट्टी जब रहता है ना तो इसमें ना पड़ जाता है धूल मिट्टी। हर दिन तो साफ़ नहीं कर पाते, क्योंकि साफ़ करने का टाइम भी नहीं होता और करते भी नहीं कि हम, हमारे घर में तो नौकर चाकर नहीं है, खुद का काम खुद ही को करना पड़ता है। तो बहुत सारा बच्चा जिस घर में रहता है ना, बहुत ज़्यादा काम रहता है, तो कौन से काम करे और कौन से ना करे, फुर्सत ही नहीं मिलता। तो गाइस देखिए, ये देखिए जो ये दरवाज़ा है ना बाथरूम का, ये पूरा वाइट पता नहीं हो गया है, क्योंकि छोटा सा बाथरूम है और मैं ना इसको खुला रख के ही कपड़ा धोती हूँ, क्योंकि जब गर्मी का टाइम होता है ना तब ना दरवाज़ा बंद करके कपड़ा धोने में सांस बंद हो जाता है, तो उस टाइम पे दरवाज़ा खुला रख के कपड़ा धोना पड़ता है। और ना वो दरवाज़ा में पानी, साबुन पानी और फिर ये जो जैसे नॉर्मल वाला जो धोने का पानी, सब कुछ दरवाज़ा के छींटा लग के ना वो पूरा वाइट हो गया। और वाइट हो पता नहीं मैंने उस दिन ना वो फ्लोर क्लीनर से भी इसको घे वो घिसा तो फिर भी ये साफ़ नहीं हो रहा है। ये, ये पता नहीं ये दाग कैसे जाता है, तो सोचना पड़ेगा कि ग्लास की जो क्लीनर है उसी से जाएगा या नहीं, मुझे समझ में नहीं आया। देखते हैं कि ग्लास क्लीनर एक बार लगा के देखेंगे कि जाता है या नहीं। और फ़िलहाल मैं तो यहाँ पे बिस्तर वगैरह बेडशीट चेंज कर दिया है और मेरी मम्मी बच्चे को स्कूल भेज के घर में आ गई है। और यहाँ पे देखिए ये जो कागज़ है ना, इसका लिफाफा ये बना रही है और यहाँ पे कल ये सब करके रखे थे और आज फ़िलहाल इसको मोड़ रहे हैं। फिर इसको फिर मतलब तीन बार इसको तीन चार बार पहले इसको सजाना पड़ता है, फिर इसको एक से एक एक चिपकाना पड़ता है, फिर इसको ऐसे करके मोड़ना पड़ता है, फिर इसको और एक बार लगाना पड़ता है, फिर इसको गिन के उसको देना पड़ता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा चार बार, चार पाँच बार इसको करना पड़ता है। और देखिए आज खाने में बना है ना आलू की सब्ज़ी और कल का ये आलू की सब्ज़ी कल रात को बना था तो थोड़ा सा बच गया था, तो वही पराठे के साथ खा लेंगे। और ना आज जैसे आटे का ना रोटी खाने का मन नहीं करता, आटे का पराठा ही मुझे अच्छा लगता है, तो मैंने बोला थोड़ा सा पराठा ही बना लो। और मैं देखिए ना चारों तरफ ऐसे किनारा होता है ना, पराठा बोलिए रोटी बोलिए, हर किसी का किनारा मैं ऐसे करके निकाल के फिर अंदर का खाती हूँ। और ये जो किनारा है ना ये कभी-कभी मम्मी भी खा लेती है और ना चाय के साथ, या इसमें थोड़ा सा इसको ना बचा के मैं वो जो चिड़िया वगैरह काक जो होता है ना, कौवा और चिड़िया विड़िया, उसको मैं दे देती हूँ कि क्योंकि उन लोगों को भी ना खाना उन लोगों को देने वाला इंसान ही तो देगा तभी ना वो लोग खाएंगे। तो देने के लिए तो हम इंसान ही हैं और हम लोग ही अगर हाथ उठा लेंगे तो कौन देगा। तो मैं इसीलिए ना किनारा और किनारा ना मैं खाने के खाने के बाद शांति नहीं मिलता, इसीलिए ना किनारा निकाल के ही खाती हूँ। और ये जो किनारा बचा हुआ रहता है ये ये चिड़िया विड़िया इस लोगों को दे देती हूँ। तो गाइस आज वही आलू की सब्ज़ी और पराठा खाने के बाद फिर जाएँगे कपड़ा धोने के लिए और फिर बहुत सारा काम।
तो गाइस
आज यही ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर जाएँगे, खाना बनाएँगे और कपड़ा भी धोएँगे और फिर ज़्यादा देर मतलब आज जल्दी जल्दी क्योंकि उठे हैं इसलिए भूख भी जल्दी लग गया और देर से उठते हैं ना, जब नींद देर से खुलती है आँख, फिर भूख भी देर से ही लगती है। तो गाइस आ गई हूँ, कपड़ा धो के सुखाने के लिए डाल दिया और फिर फ़िलहाल आ गई हूँ खाना बनाने के लिए। और वो जो मैंने दिखा है ना, इसको तो हम बंगाली लोग ओल गोभी कहते तो ओल गोभी को ना तो हम ऐसे तो सब्ज़ी भी बनता है, लेकिन बहुत सारे लोग ना इसको खाने में पसंद नहीं करता। तो आज ना पॉपी सीड से ना इसी से मैं ओल गोभी को फ्राई करूँगी और ये आज पूरा वेज बनाएँगे खाना, क्योंकि ना आज नॉन वेज खाने का मन नहीं कर रहा है और फ्रिज में भी मछली पड़ा हुआ है, लेकिन खाने का मन नहीं कर रहा है। तो गाइस देखिए गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा के थोड़ा सा ओल गोभी को मैंने पानी में इसको थोड़ा सा उबाल लिया और फिर इसको ना जालीदार जो छन्नी होता है ना जालीदार, उसमें मैंने उसका पानी मतलब उसके ऊपर डाल दिया तो इसका पानी जितना भी पानी है निकल गया। तो गाइस अभी देखिए कढ़ाई में मैंने तेल दिया है और तेल में ना गरम तेल में ही वही गोभी डाल दूँगी, ओल गोभी, और उसको छोटा छोटा ऐसे पीसेस जैसे आलू काटते हैं ना छोटा छोटा पीसेस करके मैंने काटा है। और फिर इसी के ऊपर जैसे तेल में कुछ नहीं, सिर्फ ये ओल गोभी मैंने डाल दिया है। और इसमें ना मसाला में सिर्फ नमक और हल्दी और कुछ नहीं, और और चाल मतलब मिर्च यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा वही हरा मिर्च और कुछ नहीं। और गाइस ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही मतलब जैसे वेज जिस दिन बनता है ना, वेज के लिए भी परफेक्ट है। और नॉन वेज की मत जैसे हम लोग तो ज़्यादा से ज़्यादा नॉन वेज खाते हैं तो नॉन वेज के टाइम पे भी ठीक है। और वेज जिस जिस दिन बनता है तो ऐसे करके आप लोग बना सकते हो एक बिना प्याज लहसुन वाला सब्ज़ी। और ये ऐसे खाएँगे ना तो इसका टेस्ट एकदम ही अलग हो जाएगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये ओल गोभी है। तो गाइस हम बंगाली लोग ना जैसे मछली वछली तो खाते हैं, ये सब भी बहुत पसंद करते हैं। और बहुत सारे लोग ओल गोभी वही मैंने बोला नहीं खाते क्योंकि जैसे इसका सब्ज़ी हर किसी को अच्छा नहीं लगता, बट ऐसे पॉपी सीड से अगर फ्राई करेंगे ना तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये ओल गोभी है। तो गाइस यही बात है कि जैसे दिन इंसान, हर इंसान ख़राब नहीं होता, अच्छा होता है बुरा होता है। तो कलयुग ऐसे ही नहीं है कि इंसान अच्छा है इसलिए दुनिया भी है, दुनिया चल रहा है। जिस दिन दुनिया में कोई भी अच्छा इंसान नहीं रहेगा ना, उस दिन दुनिया भी नहीं रहेगी। तो यही बात है। और नया साल तो पड़ गया है और हर कोई जैसे हमारे यहाँ पे अगल बगल में बहुत सारे लोग मस्ती कर रहे हैं, इधर जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं। और फ़िलहाल मैं तो कहीं नहीं गई और क्योंकि घर पे ही बैठी हूँ, जाने का दिल भी उस दिन जो बेटा एग्ज़ाम, बेटे का एग्ज़ाम हुआ था तो उस दिन थोड़ा सा बेटे को लेके गए थे वो नदी किनारे। नहीं तो मुझे जाने का वो ही नहीं है कि मैं जाऊँ थोड़ा सा। हाँ बच्चा है, बच्चे को लेके थोड़ा सा यहाँ पे मेला लगा है बुक फेयर तो वहाँ पे बच्चा बोल रहा था तो मैंने बोला कि ठीक है, फ़िलहाल तो बहुत ज़्यादा भीड़ है और भीड़ में मुझे बहुत ही अजीब फील होता है, भीड़ अच्छा नहीं लगता, तो इसीलिए मैंने बोला कि थोड़ा सा भीड़ कम हो जाए तो लास्ट टाइम पे जाएँगे तो थोड़ा सा भीड़ ख़त्म हो जाएगा। और फ़िलहाल तो एकदम बहुत ज़्यादा भीड़ है। और देखिए कितना बढ़िया बन चुका है पॉपी सीड से ये ओल गोभी। और बहुत ही गरम गरम चावल के साथ या रोटी के साथ किसी किसी के भी साथ खाइए, बहुत अच्छा बन लगता है। और यहाँ पे देखिए बेटा खाएगा वही राइस को मैंने फ्राई कर दिया है अंडा और आलू के साथ। और यहाँ पे बन रहा है पत्ता गोभी बस, और आज कुछ नहीं। और दोपहर में यही लंच करेंगे। और ये जो पत्ता गोभी है ना, ये रह जाएगा, रात को रोटी भी हो जाएगी। तो गाइस ये देखिए बन चुका है सब कुछ। और हाँ, मैंने थोड़ा सा दाल जो है ना, मसूर की दाल मैंने भरता में भरता बनाऊंगी और बस चावल और कुछ नहीं। सो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलेंगे फिर अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे से रहिए, खुश खुश।